हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपसे Motorola के flippable phone Motorola Razr 50 Ultra के बारे में और साथ में कंपेयर करेंगे इस फ़ोन को Samsung Galaxy Flip 6 के साथ। दोनों ही फ्लिपेबल स्मार्टफोन है और ऑलमोस्ट दोनों की प्राइस सेम है। तो Samsung का design है वो थोड़ा कॉम्पैक्ट है, स्लिम है और बॉक्सियर design है, उसके एजिस बहुत शार्प है। उस दूसरी तरफ Motorola Razr 50 Ultra जिसका साइज़ हल्का सा बड़ा है और इसके एजिस बहुत स्मूथ है। फ़ोन पकड़ने में आपको कंफर्टेबल होगा, वाइल आप जब Samsung को होल्ड करोगे तो आपको कंफर्ट के साथ साथ प्रीमियमनेस भी देखने को मिलेगी। जो Samsung का display है वो है 6.7 इंच का डायनेमिक एमोलेड display, जो कि बहुत ब्राइट है Motorola के फ़ोन से। और जो इसका आउटर display है वो है 3.4 इंच इंच का सुपर एमोलेड आउटर display. दोनों की रिफ्रेश रेट जो है वो 120 हर्ट्ज है। Motorola 50 Ultra का जो display साइज़ है वो है 6.9 इंच LTPO screen है इसकी, और जो आउटर display है वो भी LTPO है और 4 इंच की स्क्रीन है। बट जो इसमें बेटर पार्ट है वो है इसकी 165 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाला display. Samsung में आपको 120 हर्ट्ज़ मिलता है, Motorola में आपको 165 हर्ट्ज़ मिलता है। दोनों के कैमरा सेम है, दोनों में 50 मेगापिक्सल आपको मेन कैमरा मिलता है और जो सेकंड कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल का मिलता है। दोनों के अंदर आप 4K 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। जो इसमें मेन डिफरेंस है वो है इसके एपर्चर के बारे में। Motorola में आपको 1.7 एपर्चर मिलता है और Samsung में आपको 1.8। एपर्चर जितना कम होगा उतना ब्लर ज़्यादा होगा बैकग्राउंड। सो दोनों में से Motorola स्लाइटली बेटर है। Samsung के अंदर देखने को मिलता है Snapdragon का 8Gen 3 प्रोसेसर, वही Motorola के अंदर Snapdragon का 8s Gen 3 processor. 8Gen 3 ज़्यादा पावरफुल आता है तो Samsung प्रोसेसर वाइज और display वाइज आगे है। और बैटरी की बात करें तो दोनों के अंदर ही आपको 4000 mAh की बैटरी मिलती है।